Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे Class 12 के English का Chapter 5, जिसका नाम है Indigo. सो Indigo आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एंड हम सबसे पहले देखते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। हम इस स्टोरी का स्केच देखेंगे छोटा सा, एंड then story की summary, then NCERT questions, then PYQ questions and at the last long answer questions. Her videos में हमारा जो टारगेट 95 प्लस चल रहा है उसमें यही सीक्वेंस होता है, तो इस वीडियो में भी सेम ही सीक्वेंस होगा। सो अब हम चलते हैं सबसे पहले हमारे इस स्टोरी के स्केच के ऊपर। ज़्यादा टाइम हमें वेस्ट नहीं करना है, तेजी से हमें एक बार इन चैप्टर्स को अच्छे से समझ लेना है कि इस पर कोई हमारा डाउट ना बचे, ताकि बाद में हमें प्रॉब्लम ना हो। सो देखते हैं हम इस स्टोरी का स्केच। हमारे कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं? महात्मा गांधी एंड राजकुमार शुक्ला, ये दो हमारे कैरेक्टर हैं। इस स्टोरी के राइटर कौन है? लुइस फिशर। लुइस फिशर जो हैं वो इस स्टोरी के राइटर हैं। अब छोटा सा स्केच देख लेते हैं कि ये स्टोरी का बैकग्राउंड क्या है, किस तरीके से स्टोरी जो है वो बनाई गई है। सो ये जो स्टोरी है वो लुइस फिशर जब गांधी जी के साथ एक वीक के लिए रहने उनके आश्रम में गए थे, तब उन्होंने गांधी जी से जो इंटरव्यू लिया था उसको उन्होंने कंपाइल करके एक बुक लिखा है, उसका एक्सट्रैक्ट है, उस बुक का एक छोटा सा पार्ट है ये स्टोरी। इस स्टोरी में हम जानने वाले हैं किस तरीके से गांधी जी ने जो चंपारण सत्याग्रह किया था वो किस तरीके से हुआ था, उसमें सारी चीजें क्या-क्या उसमें वर्क्स हुए थे। सो ये हमारी स्टोरी का स्केच था। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे इस सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा, जिसे हम कहते हैं इस स्टोरी की समरी। अगर आप समरी को ध्यान से समझ लेते हैं तो इस चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपसे बहुत ही आसानी से बनने लगेंगे। सो अब आपका सारा ध्यान होना चाहिए इस वीडियो में, क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary. Indigo by Louis Fischer. ये स्टोरी है गांधी जी के द्वारा किए गए चंपारण से रिलेटेड। स्टोरी कुछ इस तरीके से शुरू होती है कि गांधी जी जब अपने किसी काम से लखनऊ गए थे तब वहां उनकी मुलाकात होती है राजकुमार शुक्ला से। राजकुमार शुक्ला बिहार के चंपारण जिले का एक छोटा सा किसान है। वो लखनऊ में गांधी जी से फरियाद करने आया था चंपारण के किसानों पर हो रही ज्यादती के लिए। गांधी जी का कहना था कि मेरे अभी और कई जगह कमिटमेंट्स है, आप बाद में मुझसे मिलिए, तब मैं आपका जो प्रॉब्लम है वो सुनूंगा। फिर गांधी जी जहां जहां जाते थे राजकुमार शुक्ला वहां वहां उनको फॉलो करता था एंड उसकी इसी जिद्दीपन की वजह से गांधी जी उससे खुश हुए एंड गांधी जी ने उसे कहा कि मैं एक महीने बाद कोलकाता जाने वाला हूं, वहां तुम आके मुझे वहां से ले जाना। जब गांधी जी एक महीने बाद कोलकाता पहुंचे तो जो राजकुमार शुक्ला है वो पहले से कोलकाता में था। गांधी जी ने कोलकाता का अपना काम कंप्लीट किया एंड वो उसके साथ चले आए चंपारण। चंपारण आने के लिए उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को फोन किया था कि उनके यहाँ वो रुकने वाले हैं। जब गांधी जी राजकुमार शुक्ला के साथ चंपारण पहुंचे तो राजेंद्र प्रसाद, जी हाँ वही राजेंद्र प्रसाद जो बात आगे चल के हमारे इस भारत देश के पहले राष्ट्रपति बने। सो जब गांधी जी राजकुमार शुक्ला के साथ राजेंद्र प्रसाद के घर पे पहुंचे तो वहां जो उनके नौकर थे उन्होंने उनको काफी बुरी तरीके से ट्रीट किया। क्यों? क्योंकि उन लोग राजकुमार शुक्ला को पहचानते थे कि ये जो व्यक्ति है वो हमारे मालिक को बार-बार परेशान करते रहता है, चंपारण के जो क्रॉप शेयर होल्डर्स हैं एंड जो किसान हैं उनके प्रॉब्लम को सुनने के लिए। एंड चूंकि गांधी जी राजकुमार शुक्ला के साथ आए हैं तो उन्होंने गांधी जी को भी एक किसान ही समझा। गांधी जी को उन्होंने कुएं से पानी पीने से भी मना कर दिया, क्योंकि उन्हों, उनका कहना था या उनको ऐसा लग रहा था कि गांधी जी जो है वो अनटचेबल हैं। अब गांधी जी ने उन्हें कुछ एक्सप्लेन नहीं किया, गांधी जी वहां से चले गए मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर में गांधी जी गए, वहां उन्होंने वहां के लॉयर से बात की, उन्होंने उन लॉयर्स से सारी जानकारी ली। जब मुजफ्फरपुर में गांधी जी लॉयर से बात कर रहे थे तो लॉयर्स गांधी जी को बताते हैं कि क्या-क्या उनके फीस स्ट्रक्चर है एंड कितनी बड़ी-बड़ी वो फीस लेते हैं। तो गांधी जी उन्हें बहुत डांटते हैं कि क्यों तुम इन किसानों से, इन गरीब किसानों से इतना फीस ले रहे हो, इनके लिए तो तुम्हें सेवा करनी चाहिए। ये किसान इतने इस कदर डरे हुए हैं कि इन्हें लगता है कि कोर्ट कचहरी जाना या कोर्ट में अपना जो भी एक कंप्लेन है वो लिखवाना बिल्कुल यूजलेस है। और तब के टाइम पे एडवोकेट जो लॉयर्स थे उनके प्रति जो होम रूल के लॉयर्स थे, जो इंडिया के लिए अपनी लड़ाई लड़ रहे थे जो लॉयर्स, उनके लिए जो हमारे आम लोग थे भारत के, वो ज्यादा सिंपैथी नहीं दिखा पाते थे। रीजन था वो काफी डरे हुए थे। क्यों डरे हुए थे? उनको ऐसा लगता था कि अगर वो इन लॉयर्स से जुड़ेंगे, इन लॉयर्स पे सिंपैथी दिखाएंगे, इन्हें सपोर्ट करेंगे, तो शायद अंग्रेज जो है वो इन्हें हानि पहुंचा सकते हैं। बट ये सारी चीजें जब हुई और लॉयर्स जब गांधी जी के सपोर्ट में आए तो गांधी जी ने कहा कि जो चंपारण के किसान हैं उनके लिए पैसा बड़ी समस्या नहीं है, उनके लिए जो असली उनको रिलीफ मिलेगा, असली जो उनको राहत मिलेगी, वो उनका डर खत्म करके मिलेगी। चंपारण का सीन कुछ इस तरीके से था कि वहां की जो जमीन थी उसका मोस्ट हिस्सा जिसमें कल्टीवेशन किया जा सकता था, उसे जो वहां के अंग्रेज लैंडलॉर्ड्स थे उन्होंने उस पर कब्जा करके रखा था। एंड वो उसका 15% लेते थे, जो किराए पे जो उस खेतों पे उगाते थे चंपारण के किसान, उनसे 15% वो उसका हिस्सा लिया करते थे। और जो Indigo का प्लांटेशन होता था वो पूरा का पूरा उन्हें अंग्रेजों को देना पड़ता था एज अ उस लैंड पे कल्टीवेशन करने का चार्ज। अब होता यह है कि जब जर्मनी में सिंथेटिक Indigo बना लिया जाता है तो इन्हें पता चलता है कि इनका जो है वो लॉस हो रहा है, और वो बात जो थी वो किसानों तक पहुंची नहीं। तो अंग्रेजों ने उस टाइम वहां पे रूल लाया कि ये जो 15% की जो होल्डिंग है इसको छुड़वाने के लिए उन्हें पैसे देने होंगे। कुछ किसान मान गए पैसे देने के लिए, पैसा बहुत हैवी था तो कुछ मान गए, कुछ ने लॉयर्स लगाए। बट जैसे ही ये सिंथेटिक Indigo वाली बात, Indigo मीन्स नील, वो जो कपड़ा कलर करने के लिए जो हम नील यूज करते हैं ना, या जो कलर होते हैं ब्लू कलर के, उसे Indigo कहा जाता है।
तो जब ये बात वहां पहुंची कि अब जर्मनी में सिंथेटिक Indigo आ गया एंड इसीलिए ये लोग हमसे पैसे ले रहे हैं 15 परसेंट होल्डिंग की, तो उन्हें लगा कि हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ चीटिंग हुई है, एंड इसलिए वो जो थे काफी उग्र थे, काफी एजिटेटेड थे और उन्हें जो है वो अपनी पैसे पैसे जो थे वो अपना वापस मांग रहे थे। इन सब चीजों के बीच जब गांधी जी चंपारण पहुंचे फिर से, तो वो जब वहां गए सेक्रेटरी के पास, तो सेक्रेटरी का जो आदमी है वो उनसे यह कह के उन्हें भगा देता है कि आउटसाइडर्स को हम कोई इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। तो गांधी जी कहते हैं मैं एक आउटसाइडर नहीं हूं। और इसके बाद गांधी जी कमिश्नर के पास पहुंचे और उन्होंने उन्हें कंप्लेन किया कि उन्हें बुली किया गया है, उनके साथ ज्यादती हुई है। ये सारी चीजें हो गई। इसके बाद गांधी जी को पता चलता है कि पासी के एक गांव में, चंपारण के ही एक गांव में एक किसान को काफी बुरी तरीके से ट्रीट किया गया है। तो गांधी जी जब वहां जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें वहां से लौटने के लिए कहा गया। गांधी जी ने ये बात नहीं मानी, इसके लिए उन्हें अगले दिन कोर्ट में पेश होना पड़ा। अब जब गांधी जी कोर्ट में पेश होने के लिए गए तो वहां लोगों की भीड़ जमा हो गई थी एंड गांधी जी एक रात पहले सोए भी नहीं थे एंड उन्होंने एक रात पहले राजेंद्र प्रसाद जी को फोन करके काफी पावरफुल लोगों को बुलाने के लिए कह दिया था, काफी बहुत सारे लॉयर्स को लाने के लिए उन्होंने कह दिया था। अब जितने भी लोग अगले दिन उस कोर्ट के बाहर खड़े हुए थे, गांधी जी के सपोर्ट में जमा हुए थे, उन्हें गांधी जी के बारे में कुछ नहीं पता था। उन्हें सिर्फ एक बार एक बात पता थी कि हाँ, एक महात्मा है जो उनके सपोर्ट के लिए लड़ रहा है। और इतने भीड़ को देख के जो ब्रिटिश के जो ऑफिसर्स थे वो पावरलेस फील करने लगे, बट गांधी जी ने उन्हें हेल्प कराया भीड़ को शांत कराने के लिए। एंड इसके साथ गांधी जी ने ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स को यह संदेश पहुंचा दिया कि अब उनकी जो ज्यादती है वो हम हिंदुस्तानी ज्यादा देर सहन नहीं करेंगे। और जो ट्रायल है वो पोस्टपोन कर दिया गया। गांधी जी ने इसका क्या कहते हैं अपोज किया कि क्यों हमारा ट्रायल पोस्टपोन्ड हुआ। एंड फिर गांधी जी कहते हैं कि मैंने रूल ब्रेक किया है, बट मैंने ये जो रूल ब्रेक किया है वो एक अच्छे कॉज के लिए किया है, सोशल कॉज के लिए किया है, अपने कॉन्साइंस की वॉइस के लिए किया है, मींस अपनी अंतरात्मा की आवाज की वजह से मैंने ये जो रूल है उसको ब्रेक किया है। और जो मजिस्ट्रेट है वो गांधी जी से कहता है कि आप अपने लिए एक बेल का पेपर तैयार करवा लीजिए। इस तरीके से वो गांधी जी से कहता है, तो गांधी जी इस पर रिफ्यूज कर देते हैं। अब गांधी जी जब इसको रिफ्यूज करते हैं तो जो वहां का जो जज था, जो मेयर था, वो कहता है कि आपको थोड़ा लिबर्टी के लिए फ्री किया जा रहा है कुछ दिन के लिए और इसकी सुनवाई जो है वो चलती रहेगी। अब जब गांधी जी इसके साथ, राजेंद्र प्रसाद के साथ कई लॉयर्स जब गांधी जी के पास आके बैठे, उन लोगों ने गांधी जी से बात की, तो गांधी जी उनसे पूछते हैं कि अगर मैं जेल चले गया तो तुम लोग क्या करोगे? तो जो लॉयर्स है वो कहते हैं कि हम आपका पूरा सपोर्ट करेंगे और अगर आप जेल चले गए तो हम वापस पहुंच जाएंगे, वापस लौट जाएंगे। तो गांधी जी उन्हें फिर से याद दिलाते हैं कि ये जो किसानों के साथ जो अन्याय हो रहा है उसके बारे में। और ये चीज जो लॉयर्स है वो खुद से भी सोचते हैं कि जब गांधी जी एक बाहर के व्यक्ति जिन्हें इन किसानों से कुछ मतलब भी नहीं है, वो चंपारण के रहने वाले भी नहीं है, वो अगर इतनी मेहनत कर सकते हैं इनके लिए और जेल जाने के लिए भी तैयार है, तो इस आदमी को जेल में अकेला छोड़ के जाना हमारे तरफ से बहुत बड़ी गलती होगी। तो वो गांधी जी को कहते हैं कि अगर आप जेल गए तो हम भी आपके पीछे पीछे जेल में आ जाएंगे। और इसी बीच गांधी, इसी के यही चीज सुनने के बाद गांधी जी कहते हैं कि बस चंपारण का जो लड़ाई है वो हम जीत चुके हैं। और इसके बाद जो लेफ्टिनेंट जनरल है चंपारण के, उन्होंने ये रूल पेश किया कि जो केस है वो ड्रॉप कर दिया गया है, अब गांधी जी को कोई भी सजा नहीं होगी, कोई भी सुनवाई नहीं की जाएगी। इसी के साथ गांधी जी एक घर को अपना हेडक्वार्टर बनाए थे, वहां रह के वो अपना जो इन्वेस्टिगेशन है वो जारी रखे थे एंड कई सारे रिपोर्ट उनके सामने पेश किए गए थे। एंड ये सारी चीजें के बाद, सारी चीज होने के बाद जो चंपारण के लेफ्टिनेंट जनरल थे सर एडवर्ड गेट, उन्होंने गांधी जी को बुलाया कि गांधी जी को बुलावा भिजवाया कि हम एक कमेटी बैठाएंगे एंड उसमें मिलके हम आ, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। गांधी जी ने एक सारा प्लान पहले से ही तैयार कर लिया था कि अगर इस मीटिंग के बाद मैं वापस ना लौटूं तो आपको क्या क्या करना है। वो जो कमेटी बनाई गई थी उसमें गांधी जी इकलौते ऐसे व्यक्ति थे जो चंपारण के किसानों में से थे, बाकी सब अंग्रेज थे। अब उस कमेटी में क्या होता है, उस कमेटी में गांधी जी से पूछा जाता है कि आपको कितने का, कितने परसेंट का उसमें आपको रिटर्न चाहिए। कमेटी का सोचना था कि गांधी जी 100% मांगेंगे, बट गांधी जी ऐसा नहीं करते, वो फिफ्टीन पर, फिफ्टी परसेंट मांगते हैं, फाइव जीरो फिफ्टी परसेंट वो रिटर्न मांगते हैं। एंड जो ब्रिटिशर्स हैं वो उन्हें कहते हैं कि नहीं, हम सिर्फ 25% देंगे। तो गांधी जी 25% में भी राजी हो जाते हैं एंड इस चीज से ब्रिटिशर्स जो थे वो शॉक हो जाते हैं। जब इस मीटिंग के बाद गांधी जी वापस आते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि आप 25% में क्यों मान गए। तो गांधी जी का कहना था इस लड़ाई में हमारा मेन मुद्दा 25%, 50% या पैसा नहीं था, मेन मुद्दा यह था कि कुछ हिस्सा अंग्रेज अपने खजा, अंग्रेज अपने पार्ट का हमें दे, अपने इज्जत का हमें दे। एक तरीके से अब अंग्रेजों को पता चल गया है, यहाँ के किसानों को पता चल गया है। पहले उनका कहना था कि जो लैंडलॉर्ड है वो लॉ से भी ऊपर है, बट अब उन्हें पता चल गया कि उनके पास भी हिस्सेदारी है, उनके पास भी राइट्स है एंड उनके पास भी उनके लिए लड़ने वाला कोई व्यक्ति है। इस तरीके से गांधी जी ने वहां के किसानों का डर खत्म किया। अब यहाँ पे ये सारी चीजें सिर्फ यहीं पे खत्म नहीं हुई। गांधी जी चंपारण में रुके, वहां के जो लोगों का जो रहन सहन का तरीका था उसे उन्होंने अपलिफ्ट के लिए लाने के लिए काम किया। काफी सारे वॉलेंटियर्स को उन्होंने बुलवाया। वॉलेंटियर्स यानी क्या होता है? वॉलेंटियर्स यानी वो लोग जो फ्री में कुछ काम को करते हैं। सो गांधी जी ने कई सारे वॉलेंटियर्स बुलवाए एंड uh, कस्तूरबा गांधी, uh, गांधी जी की वाइफ एंड उनका जो छोटा बेटा था वो भी वहां पहुंचे अपना हेल्प देने के लिए। वहां उन्होंने पढ़ाई की व्यवस्था करवाई बच्चों को वहां पढ़ाने के लिए। वहां सैनिटेशन की फैसिलिटी लाई कि वहां साफ सफाई का उन्होंने सीख दी, दिया लोगों को एंड काफ़ी और अदर चीज़ें भी वहां प्रोवाइड कराई साफ सफाई के लिए। गांधी जी देखते हैं कि वहां की जो महिलाओं के कपड़े पहनने का तरीका है वो भी बहुत ही बुरा है। तो गांधी जी कस्तूरबा गांधी जी से यह करने के लिए बोलते हैं। तो एक महिला वहां कस्तूरबा गांधी जी को अपने घर में ले जाके दिखाती है कि देखिए हमारे घर में कपड़े रखने के लिए एक भी बॉक्स नहीं है, एंड ये जो साड़ी मैंने पहनी सिर्फ यही एक साड़ी है जो मेरे पास है। और यही गांधी जी के काम करने का स्टाइल था। वो सिर्फ लोगों को अंग्रेजों से पीछा नहीं छुड़वाते थे या उनसे आज़ाद नहीं करवाते थे, उनके रहन सहन के तरीके को भी काफ़ी ऊपर वो ला के रखते थे। एंड एक बार का केस ये आया कि गांधी जी के जो एक दोस्त थे चार्ल्स फ्ली, फ्री एंड्रयूज, एक तरीके से दोस्त नहीं, वो गांधी जी के काफी डिवोटेड फॉलोअर बन चुके थे। वो जब इंडिया आए तो गांधी जी के साथियों ने कहा कि क्यों ना हम इनसे हेल्प लें आ, अंग्रेजों के खिलाफ हमारी लड़ाई में। तो गांधी जी ने साफ मना कर दिया एंड इसी के थ्रू गांधी जी जो है वो सेल्फ रिलायंस का भी सीख देते हैं। एंड यहीं पे जो है हमारी स्टोरी जो है वो एंड हो जाती है। सो ये जो हमारी स्टोरी थी Indigo, काफी ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी जो कि गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह पे बेस्ड थी, जिसके राइटर हैं लुइस फिशर। एंड यहाँ पे ये हमारी स्टोरी एंड हो जाती है, ये जो समरी है वो यहाँ पे हमारा एंड हो जाता है। अब हमें स्टार्ट करना है इस चैप्टर का क्वेश्चन वाला सेक्शन। सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं एनसीईआरटी क्वेश्चंस। ओके, सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, how did Rajkumar Shukla establish that he was resolute? Resolute मतलब क्या होता है? जिद्दी होना, दृढ़ होना, एक तरीके से हठी होना। मीन्स अगर कोई चीज उसे चाहिए तो वो पा के ही रहेगा, वो उस पर जिद पे अड़ जाएगा। ये चीज कैसे? ये चीज हमें इस तरीके से पता चलती है कि गांधी जी ने जब उसे बोला कि अभी मेरे कई सारे कमिटमेंट्स हैं, आप बाद में आना, तो जहां जहां गांधी जी जाते थे वहां वहां राजकुमार शुक्ला जो है वो पहुंच जाते थे। इनफैक्ट गांधी जी ने जब उन्हें एक महीने बाद मैं कोलकाता आऊंगा कहा तो वो पहले से ही कोलकाता में पहुंच चुके थे एंड वो फाइनल में गांधी जी को चंपारण ले जाके ही रहते हैं। सो, इस तरीके से हम क्या कह सकते हैं कि जो राजकुमार शुक्ला है वो क्या था? रिजोल्यूट पर्सन था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, how was Gandhi treated at Rajendra Prasad house? Rajendra Prasad के हाउस में गांधी जी को किस तरीके से ट्रीट किया? तो राजेंद्र प्रसाद के हाउस में गांधी जी को ट्रीट किया गया था होमवर्क। इसका आंसर आपको देना है क्योंकि मैंने समरी में बहुत ही अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया है, तो इसका आंसर, आंसर जो है आपको कमेंट करना है। एंड ये चीज मैं हर बार कहता हूं कि पिछले वीडियोस में भी आप देख सकते हैं कि कमेंट का रिप्लाई आपको मिलेगा ही, तो आपको अगर कुछ क्वेरी होगी तो आप कमेंट कर सकते हैं एंड आंसर्स तो मैं सारे बहुत ही ध्यान से पढ़ता हूँ। एंड हाँ, वन मोर थिंग कि जो बेस्ट आंसर होगा वो पिन भी किया जाएगा, सो आपको ध्यान से कमेंट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Gandhi agree to a settlement of 25% return refund to the farmers? अब गांधी जी 25 के रिफंड में ही क्यों मान गए? क्यों मान गए? क्योंकि गांधी जी का कहना था कि यहाँ पे जो हमारा मेन एम है वो मनी नहीं है, वो रिटर्न नहीं है, मेन एम है कि जो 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 हिस्सेदारी, जो ब्रिटिशर्स की इज्जत थी, जो ब्रिटिशर्स का प्राइड था, उसमें से वो कुछ ना कुछ तो वापस करे, जिससे जो फार्मर्स का जो फियर है, जो फियर है वो क्या हो, खत्म हो जाए। ये गांधी जी का मेन एम था, इसलिए वो 25% पे भी मान गए, क्योंकि उनका कहना था कि ये 25% वो हमें जमीन का नहीं दे रहे, ये 25% वो हमें प्राइड का, अपनी इज्जत का हमें दे रहे हैं वो, इसलिए गांधी जी इस पे मान गए थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, why do you think Gandhi considered Champaran episode to be the turning point of his life? Gandhi ji जो है वो चंपारण एपिसोड को अपनी लाइफ का टर्निंग पॉइंट, टर्निंग पॉइंट क्यों साबित करते हैं? गांधी जी से अपनी लाइफ का टर्निंग पॉइंट इसलिए साबित करते हैं क्योंकि इस इंसिडेंट के थ्रू उन्हें कई सारी चीजें पता चलती है। पहली चीज जो उन्हें पता चलती है वो है पब्लिक सपोर्ट। पब्लिक सपोर्ट उन्हें पता चलता है। किस तरीके का पब्लिक सपोर्ट? जब गांधी जी मुजफ्फरपुर पहुंचे तो किस तरीके से स्टेशन में जेबी कृपलानी ने स्टूडेंट के साथ उन्हें, अ, पूरा स्टेशन को भर दिया। जब गांधी जी अदालत में उन्हें सुनवाई के लिए बुलाया गया तो वहां इतनी भीड़ जमा हो गई कि जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे वो भी उसे नहीं संभाल पाए। सो उन्हें पब्लिक सपोर्ट के बारे में पता चला। नेक्स्ट चीज उन्हें पता चला कि जो, अ, सिविल डिसोबीडियंस है, जो सिविल डिसोबीडियंस है वो किस तरीके से अंग्रेजों के खिलाफ इंडिया की जो आज़ादी की लड़ाई है उसमें काम आएगा। सिविल डिसोबीडियंस यहाँ पे क्या काम आया? गांधी जी ने अंग्रेजों के किसी भी आदेश का पालन नहीं किया एंड फाइनली उनका जो केस था वो ड्रॉप कर दिया गया। सो यहाँ उन्हें सिविल डिसोबीडियंस के बारे में पता चला। थर्ड थिंग हमें यहाँ पे ये पता चला रूट कॉज, कि जो इंडिया के जो लोग हैं उनका गुलाम होने का जो मेन रीजन था वो यहां से गांधी जी को पता चला। एंड वो मेन रीजन क्या था? लोगों के मन में बैठा हुआ अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों के लिए डर। ये मेन चीज गांधी जी को यहां से पता चली। सो ये जो तीन चार पॉइंट्स है ये हम इस क्वेश्चन में लिख देंगे एंड इसके हमें फुल मार्क्स मिल जाएंगे। एंड इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, how was Gandhi able to influence the lawyers. अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि गांधी जी किस तरीके से जो लॉयर्स थे चंपारण के उन्हें इन्फ्लुएंस करने में सक्सेसफुल हुए। तो गांधी जी उन्हें इन्फ्लुएंस करने में सक्सेसफुल हुए अपना एग्जाम्पल देके, और जो चंपारण के जो किसान हैं उनके साथ जो अन्याय हो रहा है उसके बारे में उन्हें याद दिला के वो गांधी जी जो है उन्होंने उन्हें इन्फ्लुएंस किया वहां के लॉयर्स को। Next question, how do we know that ordinary people too contributed to freedom, to the freedom movement? Ordinary people, अब ऑर्डिनरी पीपल से कहना यहाँ पे क्या हुआ, ना वो लॉयर थे, ना वो पॉलिटिशियन थे, ना ही वो कुछ और थे, एक आम आदमी किस तरीके से कंट्रीब्यूट किया। सबसे बड़ा एग्जाम्पल यहां पे कौन है? राजकुमार शुक्ला। ओके, जो हमारा राजकुमार शुक्ला जो मेन कैरेक्टर है, जो गांधी जी को अपने जिद के दम पे चंपारण में लाके ही रहा, वो एक आम आदमी था। किस तरीके से इतनी भीड़ जमा हो गई जब गांधी जी पहुंचे कि अंग्रेजों, अंग्रेज के जो ऑफिसर थे वो संभालना मुश्किल हो गया। ये भी, अ, जो आम आदमी थे उनके तरफ से ये कंट्रीब्यूशन ही था। ये सारी चीजें हम इस क्वेश्चन में एक्सप्लेन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखते हैं। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं पीवाईक्यूज। सो पीवाईक्यू हमारा पहला क्वेश्चन है, Why did Rajkumar Shukla want to take Gandhi ji to Champaran? अब राजकुमार शुक्ला जो है वो गांधी जी को चंपारण क्यों ले जाना चाहता था? राजकुमार शुक्ला गांधी जी को चंपारण ले जाना चाहता था कि जो चंपारण के जो किसान किसान है उनके साथ जो इनजस्टिस हो रहा है, चंपारण के, एक बार मैं आपको लिख के दे देता हूं, चंपारण के जो फार्मर्स हैं उनके साथ जो इनजस्टिस हो रहा है उसको रिमूव करने के लिए जो राजकुमार शुक्ला है उसने गांधी जी को वहां बुलाया था। सिंगल लाइन आंसर है, एमसीक्यू भी इससे अच्छा बनाया जा सकता है एंड थर्टी फोर्टी वर्ड्स में भी अगर आप इसे लिखेंगे तो ये क्वेश्चन अच्छा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि चैप्टर के स्टार्टिंग में ही हमने देखा कि जो राजकुमार शुक्ला है वो गांधी जी को क्यों ले जाना चाहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, what were the terms of the indigo contract between the British landlords and the Indian peasants? अब ये जो Indigo कॉन्ट्रैक्ट का जो टर्म्स है वो 25% वाला नहीं, वो 15% वाला है। तो यहाँ पे क्या क्या टर्म्स थे ये आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में सबसे ज्यादा कंफ्यूज करने वाला पॉइंट यही है एंड कई बार इससे क्वेश्चन भी आ चुके हैं। तो वो टर्म्स क्या क्या थे ये मैं यहाँ पे एक बार आपको बताता हूँ। पहला टर्म्स ये था कि जो भी लैंड है, फार्मर के अंडर जो भी लैंड आता है उसके 15% एरिया में उसे Indigo की कल्टीवेशन करनी है। मींस अगर किसी किसान के पास 10 जमीन है तो उसके 1.5 में उसे Indigo उगाना है। क्लियर? ये उनका रूल था। एंड सेकंड जो कॉन्ट्रैक्ट था वो क्या कहता था कि जितना भी Indigo है, जितना भी Indigo प्रोड्यूस हुआ है, मींस उस 15% में उन्होंने जितना भी Indigo का प्रोडक्शन किया है उसका 100%, मींस वो सारा का सारा Indigo उन्हें अंग्रेजों को देना होगा एज अ चार्ज, उस जमीन को यूज करने का चार्ज। सो ये जो टर्म या ये जो कॉन्ट्रैक्ट था वो हुआ था Indigo, जो वहां के लैंडलॉर्ड्स थे और Indigo फार्मर्स के बीच में। क्लियर? सो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था एंड काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था क्योंकि इस स्टोरी में क्लियर नहीं पता चलता है कि कॉन्ट्रैक्ट कौन सा था, क्योंकि यहाँ हमें एक और कॉन्ट्रैक्ट ये दिखता है जो गांधी जी ने 25% वाले कॉन्ट्रैक्ट पे मान गए थे, बट इस क्वेश्चन में वो नहीं पूछा था, इस क्वेश्चन में पूछा था उससे पहले का कॉन्ट्रैक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, why did Gandhi ji feel that taking the Champaran case to court is completely useless? अब यहाँ पे गांधी जी को ऐसा क्यों लगता है कि इसको जो चंपारण केस है उसको कोर्ट में ले जाना यूजलेस क्यों है? इसका सबसे बड़ा रीजन था फार्मर्स का फियर।
कोई भी जो लॉयर्स है उन्हें सपोर्ट नहीं करना चाहता था, क्योंकि उनका कहना था कि अगर वो लॉयर्स को सपोर्ट किए तो अंग्रेज ऑफिशियल जो है वो उन्हें हर्ट कर सकते हैं, उनके खिलाफ कुछ बुरा एक्शन ले सकते हैं। इसलिए जो मेन रीजन वो था कि फार्मर जो थे डरे हुए थे, इसलिए कोर्ट ले जाना यूजलेस था। मेन इनका जो सॉल्यूशन ये था कि जो फार्मर्स का डर है उसको खत्म किया जाए। सो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था। How did the German synthetic indigo affect the peasant landlord relationship in Champaran? ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब जर्मनी में सिंथेटिक, सिंथेटिक indigo बना लिया गया तो उसका जो अफेक्ट था वो किस तरीके से लैंडलॉर्ड और पीजेंट के बीच में जो रिलेशन था, जो संबंध था, उसे किस तरीके से उसने बिगाड़ा या अफेक्ट किया, किस तरीके से अफेक्ट किया। सबसे पहला पॉइंट हमें पता चलता है कि जो फार्मर्स थे वो काफी चीटेड फील किए, या फिर हम कह सकते हैं बिट्रेड फील किए। मींस उन्हें ऐसा लगा कि हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ चीटिंग हुई है। सेकंड थिंग क्या, जो 15% वाला जो कॉन्ट्रैक्ट था, 15% वाला जो कॉन्ट्रैक्ट था उसको एंड करने के लिए जो लैंडलॉर्ड्स थे वो उनसे कुछ फीस मांग रहे थे, कुछ पैसे मांग रहे थे कि इतना पैसा आप हमें दे दो, आप ये 15% वाले से हट जाओगे। थर्ड थिंग जो ये आया वो ये था कि, अ, इसकी वजह से जो फार्मर्स का 25% वाला, यस, जो 25% वाला गांधी जी ने, अ, कॉन्ट्रैक्ट इस्टेब्लिश किया वो भी इसी वजह से आया था। सो ये तीन जो रिलेशनशिप थे उनके बीच में अफेक्ट हुए थे। सो ये तीन पॉइंट्स हम वहां पे लिख सकते हैं। या एक चीज ध्यान रखिए, आंसर हमें पैराग्राफ के फॉर्म में लिखना है। पॉइंट्स मैं आपको सिर्फ इसलिए बता रहा हूं कि इन्हें आपको इन्हीं पॉइंट्स के बेस पे आंसर लिखना है, बट आंसर हमारा पैराग्राफ फॉर्म में रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो ये है, what, uh, why did Gandhi ji feel that taking the Champaran case, okay ये तो हो गया है। Last question, why did Gandhi ji told the courts that he was involved in a conflict of duties? ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है, जैसे, uh, हमने देखा ना कि गांधी जी जब, uh, कोर्ट बुलाया गया था तो उन्होंने उनसे क्या कहा कि हाँ मैंने रूल ब्रेक किया है, बट ये मैंने अपने अंतरात्मा की आवाज से ब्रेक किया है। सो वो कंसाइंस ऑफ ड्यूटीज में किस तरीके से फंस गए, यहां मैं आपको बताता हूं कि कंसाइंस ऑफ ड्यूटी क्या होता है। कंसाइंस ऑफ ड्यूटी मींस ये होता है कि अगर आपके पास दो काम हैं और वो दोनों काम जरूरी है तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कौन सा काम उसमें आपको करना है। सो अब यहाँ पे कौन-कौन से कंसाइंस ऑफ ड्यूटीज थे ये मैं आपको बताता हूं। पहला जो था वो था लॉ को फॉलो करना, लॉ को फॉलो करना, और सेकंड जो था वो था उनका जो खुद का कंसाइंस था, मींस उनके जो अंतरात्मा से जो आवाज आ रही थी उसको सुने। तो गांधी जी इसी में कंफ्यूज हो गए थे कि मैं लॉ को सुनूं या अपने खुद के अंदर की आवाज को सुनूं। लास्ट में गांधी जी ने इसे चुना एंड इसीलिए उन्हें जो लॉ था वो ब्रेक करना पड़ा। इसी चीज को गांधी जी वहां एक्सप्लेन करते हैं एंड यही चीज हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है। और यहाँ पे हमारा पीवाईक्यू वाला सेक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाता है।
एंड इसी के साथ इस चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो हमने कंप्लीट कर लिए। And I don't think so कि आपके, आपके मन में इस चैप्टर से रिलेटेड कोई सा भी डाउट बचा होगा। एंड अगर है तो आप तुरंत उसको इस वीडियो के एंड होने के बाद उसे कमेंट में आप लिख सकते हैं, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और काफ़ी अच्छा चैप्टर था, हमें हिस्ट्री के बारे में पता चला एंड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। एमसीक्यू से कई सारे क्वेश्चंस भी इससे बनते हैं कि कब चंपारण सत्याग्रह हुआ था एंड कई सारे क्वेश्चन से एमसीक्यू के भी बनते हैं, वो भी हम आगे चल के प्रैक्टिस करेंगे। अभी हमारा मेन मोटिव था कि ये चैप्टर हमें अच्छे से समझ आ जाए, जो कि हमने कंप्लीट कर लिया है विद पैकेज ऑफ क्वेश्चंस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।